देश की अर्थिक राजधानी मुंबई के बोरिवली पश्चिमस्तीत गोराई दो गोराई परीसर में मादक पदार्थ का कारोबार करने वाला आरिफ शेक और उसका साथी संजय चेटियार गैंग ने यूट्यूबर विद्या देवी पर कुलेयाम गोराई में मार्पिट के तथा नियायले में लिखी शिकायत की है कि एक आरिफ शेक बंदा है नाम का जो मलब हमारा तीन साल पहले में उसको भाई बोलती थी फिर उन्होंने वो थोड़ा कैतना माफिया टाइब ड्रक्स दीलर है उसे हमें मिलजी और मेरे मिश्चर को भी इस नर्शी की जुनिया मे आपके बहुत सारे केसेज भी किये पुलिशेशन भी गई में दो बार एक बढर फीजिकल भी गई मैं पिसिकल जा के इनके इनको पर फिर सही जहां पर यह हुआ है न तो आगस्त में दो हजार बीस में वहाँ पर उसी बंदे ने इनको दस लगों के सापले के मारा था तो म मेरे दो घंटे तो उनके सब अच्छे गंदे सब सवालों के जवाब दियो उन्हों निये तक पूछ लिया कि तुम कितने बार सोई हो कितने बार उठी हो तुमें कब पता चला तुमारा बच्चा है या तुमारा दुष्मन ही है ये सारी बाग थी हम निमकिल गयी ती ती महिरा मंडल भी थी लेकिन उसके बाद वहा है अचानक से कैप कर भी गई वह उसका पकाई नी चला उसके बाद हमने फिर कोट में केस किया, उसके उसका केस के बाद, पहली तारिक मवंबर में, दिसम्बर में, अब तक कम से कम 15 से 20 तारिक पड़ चुकी है, वो आस्तो को बंदा आया नहीं है, मुझा कोट में नहीं आया है. तो आप जो 2020 में घए थी तो एफायर ले लिए लिए इस लाद? कुछ कार्णों से उन्होंने मुझे नशी की दुम्हें में डाल दिया था परसो का वीडियो ऐसा था कि देखे उसके पहले तीन-चार बार ये बंदा में जब भी यात्रा कर रहते थी तब तब ये बंदा आके इनको मतलब एक harassment बादा इंके पीछे पढ़ा मारने के लिए जो कि आसे तीन साल पहले हमारा उनसे लेंदेन खतम हो गया बोली ना मैंने केस कर दिया तो मैं उससे लेंदेन नी करती तीन साल तक हो कई दिखता भी नहीं था आता था दिखता था ठीक है विगिन अभी कुछ दोड़ मैंनों से वो लगातर हर 15-20 दिन पे जब उसको पता चलता था कि मैं नहीं हूँ गॉम्बे में तब वो इंके पास आके इंके सामने खड़े रहना इंको टॉर्चर करना है न तो मैं दो महिने से धूंड़े थी उसको कि तही न कहीं मिले तो एक दार आमने सामने बाद करू कि मैंने भी अभी क्राइम रांसवाद किया दिली में तो उन्होंने भी कहा मैं आपके पास जो रिकॉर्डिंग्स पड़ी है वो 2020 की है अभी फिसिकल क्या है आपके बास फिसिकल तो हमें को दिखाए कि सामने अला बंदा सच में अटेक्स करना चाहता है मैं बढ़ी क्या क जो भी तर कि वीडियो मैं बनाती हूं जगडे मैं करती हूं जो बाते मैं बात बोलती हूं इन्होंने तो आज सक किसी को कॉल भी नहीं किया है तो इनके पिछे पंड़ने का क्या मदलगा और इनको मारने का मोटिवेशन की हूं मुझे वह समझ मैंनी आ रहा है उस बात के हूं मैं अधरी मैंने घृषाली रोक में खुप से गाडी रोक के उसको पुछने शुग किया तो उनके साथ जो लोग खड़े थे ना उन्होंने मैं वान इनको जाना इता हूं मैं परसो देखा उन्होंने आचानक से बोला आप जाओ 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 मैंने कला भाद कर आए उ वही प्रूफ तो मुझे चाहिए था और लग्ली मुझे वही प्रूफ मिलिया, बल्लब कहा ही था, अगर सच में उसको दुष्मनी निकालनी है, तो इनसे दुष्मनी निकालेंगे जरूर, और वही प्रूफ शेद है, उन्होंने अच्छानक से इंको घेर के, इंको धप्प लग्ली परसो ऐसा हुआ कि मैं कुछ कहीं से बाहर से आ रहे थी, और वही पुझे सामने दिग्या रोड पे, तो मैंने जाए कोशिश की तो मैंने बात करने के साथ साथ में निकालना सूचाँ कि भाई, कुछ हो आगए तो देखू ना क्यू कुछ हो सकता है, मार भी सकता ह क्योंकि दो तिन बार ऐसा हुआ कि वह आया और भाग गया है, तो मैंने ऐसे वीडियो निकालके मैं उससे बात करे थी, भाई, तो क्यो एसे कर रहे है, मुझे बताओ तो तो उसी कारण क्या है, बार-बर क्यों बार-बार आरा आप देखिए उसमें मैं बोल रही हूँ, त जो अचानक से उससे मुझे गाली देना शुरू किया, इनको ड्य Ayever बोलना शुरू किया, 。 पुदाना किस्णा फिर से हुआ उसका गुसा बार आरा था, तो फिर से पुदाना किस्णा बही शुरू कर रहा है, मैंने बोले insanely driver तो तो तीं जाके इंके बर हाता पाई शुरू करते हैं, ऐसा हो. कि पुरा गोराई ड्रक्स माफिया हो चुका है, हमारे गोराई में एक साल के अंदर बारा लड़के मर चुके हैं, इसी चक्तर ले हैं, कि मुझे आपके फूरा भरोसा है, मुझे फिलाल पूली स्टेशन नहीं आना, मुझे किसी को कम्प्लेंट ने काना, मैं आप लोगों के कि पहले तो इस बंदे को यह बात से रोके कि यह बार बार इन तक क्यों आ रहे हैं, इन तक आने का कोई मतलब नहीं क्यों कि तीन सालों में ने ना कभी उससे बात की है, ना कभी कॉल किया है, कुछ ने किया है, इन तक आने का मतलब है, तो उसी जो हादब भाई उसमे जग आज जो भी कंपनी चल रही आचिक लोग उसे है को यह है अभी कंपनी का ना मुझे तो नहीं पता तो अच्छी प्रादिभाय नहीं रहा तो उनको भी कैसा इतना रग्सिया की हो पागल हो गे हमको भी कैसा रूम में बंग करकर रखना पड़ता की और मेरी मम्मी को भी ऐसा वो लोग ने टॉचर किया ना रहे दिदी आप एमाद करो ऐसा हो एलो वो मत करो ऐसा हो हम लोग तो रिक्वेस्ट कर देते हैं तीनों भाईवेन हैं हम लोग सब रहोते थे कि प्लीज मत दो जितना भी एक कम दो अगर आदत चूड़ा रहे एसा बोल कि हमारे गड़ पर दस दस पदा बरना लड़के लेकर आना उनको हम लोग पर नज़र रखवाना सब कुछ वालतो करी हो चुकिए हम लोग में बट रिक्वेस्ट कि फिर एक ताइम आए कि मेरे माम में तीन दिन के लिए होश मही नही नही आगी इसे मंपी नहीं बताया हैं कि वह में तीन दिन दिन के लिए होश मही नहीं तो उसका हमलों का जगड़ा हो गया एक फाइनल हम लोग आए हमलों को जगड़ा करना चेहिए क्यों मेरे पपप भी उस वक्ते सा वो लोगने सब को भटा देया जरसा था मनों तीम बच्चे ये थे घर में तो तीम दिंग भोश मेने तो उलोगने पतानी शिक्या मिला के दिया फिर क्या गुससे में दिया मुख्वियों की मम्मे एक़ बात गो ज़ेती कि प्रडिट को ब बहुत ही मुश्रामा आरिफ ऐसा ही मुश्रामा आपके साफ में एकता रोयेगा, गायेगा। बच्चे लोग ऐसा mentally torture करते थे कि तुम्हों की मुम्मी बहुत अच्छा है देखे के सब बन करते, अच्छी हो रहती है, अपने बहुत सोस किये, सब करती है, उसका बड्डे था मेरी ओमनों उसके पीछे दसलाग फुटाव बड्डे में खर्चे किया, अपने अच्छी हो र बड्रक्स अब, इससे भी आई है, हम लोग जा रहे थे, हमारे रस्टे जा रहे थे, अधा दिदी को लोग ने देखा, नई दिदी न उनको देखा, तो दिदी बुलती उदर जाक्या थे अपने बार पेची बार सौल करते थे, उधा हम लोग गए रुके तो दिदी मिच् कि मैं ऐता है, तो गालिवाली दी है तो झाली दी तो फिर दीदी न भी गाली दिया, तो बात हम लोग आता हिके पробिशकर जीजा में दो रहे हैं् है लेकिन वो आता है बार-बार बार वाई शे भानना लेका है, इती होंटा हुटा है। उसनी नहीं क्या दिछा था गाली जो थिनी हुआ। जो मिलास बहे ने बत़ा है वही दिक था हुआ है। फॉत दिग पिलेो नि कुले कि जडिय डाता है, सटेरेशने, वे बदे बластकुन हिता तो मने ब्रश को गजगा ड시면 अगे दिग म्सक्राइब साधो enterprise जग क्यों सब्सक्षрाइब ध मैं आडएा था आःव ये वीडियर स मार रहे है तो पुल्टा भूरत हम भी तो जाली दिलोश करा रहा हुआ। तो पर दिवाई को अचले से थक्का दिरे ऑफ गे गे। चले मेटें पीच मे आये तो भी पेट में लग गया हुआ। अगर ये जैसे ये दोनों थे, मैंने वहाँ पर देखा कि ये जैसे मेरे साथ खड़े हैं तो वहाँ पर कोई ब्लू शॉट वाला आदमी था, उन्होंने इनको डारेक बोड़ रहा है कि तुम जाओ मलब करने, आ भी रहा है हमारी, तो उनको हटाया जा रहा है, कि आप जाओ और टो अपर दोनों पड़िए जाओ उनको मददें उनको पड़ दिए ने, इनको बाहर जैसे निख ती बात है, तो इनके बर हाथा पाइक पहसे पॉसरूब कर वह समझ में निया है, वह बंदे को कह जो सब्सिता है? तो इसके बाद हमारे पास एक ही प्रावधान होता है जो है पूर्ट में हम लोग ने केस फाइल किया है कि हमें यहां से जाए मिलेगा सबी तक कितने लेटर वर्क किये है अपने क्या क्या धारा उसमें है पचास से भी ज्यादा इसमें 354, 307, 306 ऐसे और हम लोग ने ऐसे कंप्लेंट किये है लेकिन उस पे पूलिस की तरफ से अभी तक कोई भी कारवाई की नहीं रही है सार आरूपी गंब एक बात करें तो किस तरह क्या बैगराउंड आरूपी का आरूपी तो देखने गा तो अभी जो संदीक उने में ने जो उसमें दिया है इनका सारा घीरो इसमें शामिय है लेकिन पूलिस तरफ से क्या दलील पेश की गई थी? हमने ACP, DCP, CP और Senior Police Station इसमें सब में केसे की हैं वहाँ से हमें कोई कारवाई नहीं हुए तो इसके लिए हम अभी नयले में केस धर्च कही है तो इसके लिए हम आपको मैं याद दिलादू कि सुप्रिम कोटा कहना है लालिका कुमारी वसे ट्रेट अब ब्यार में अगर कोई भी वेक्ती पुलिस सेशन में कोई भी कंप्लेंड लेकर जाता है और उसमें अगर कोगनीजेबल ओफेंस मेड आउट होता है तो पुलिस वाले की सबसे पहली ड्यूटी होती ही कि एफायर रेजिस्टर करें उसके बाद मैंकर को इंवेस्टिजेट करें यशा इन्होंने बताया कि इसमें आरोपी है उनलोगोंने बहुत ही जानग लेक्षा और इसका मतलब इसके पीछे जो आरोपी है वो बहुत ही highly influential है और उनका हमेशा का ये कारोबार रहा है ये सारे गुना करने का जिसके बैबीट हो के पुलिस भी उनके खिलाब कोई भी action ले नहीं रही है और अब इसके बाद उन्होंने जैसे यहां की police station में कोई भी action नहीं लिए तो उन्होंने procedure के हिसाफ से जो हमारी का दर्कवास्त है कि एक लेमेन एक मामुली आदमी जो police station जाता है अपनी सिखायत लेकर वहां उसकी सुन्वाई नहीं हो रही है तो कोट उस matter का संग्यान ले और उसमें जो भी order हो सकता है जैसे कि fire करने का order का डारेक्शन दे मेरेस police station को उनके concern police station को fire register करे और जो आरूपी है इनके पीटे उनको प्री सकरी सजागे उनको प्रीक साया है उनके प्रेशन था करें यहां